हेलो एवरीबॉडी, मैं doctor Dhiraj Bakolia, professor political science, government Lohia college Churu. अपन आज करेंगे न्याय की अवधारणा। हम बीकानेर विश्वविद्यालय के हिसाब से अभी प्रथम सेमेस्टर के अंतिम चरण में हैं। इसके पश्चात एक और टॉपिक रहेगा कानून, और इसके साथ ही प्रथम सेमेस्टर का प्रथम पेपर पूरा हो जाएगा। न्याय को ठीक से समझने के लिए हमें इससे पहले जो विचारित विचारधाराएँ हैं या दृष्टिकोण है उनके ऊपर बात करेंगे। हम अगर इतिहास की बात करें तो सबसे पहले जो व्यक्ति जिन्होंने इस बारे में कुछ बात कही है वो यूनानी दार्शनिक प्लेटो हुए हैं। प्लेटो ने न्याय के बारे में कहा कि समाज में तीन वर्ग है और तीनों वर्ग अपना अपना नियत कार्य करे, यही न्याय है। यानी कि प्लेटो न्याय को कर्म के सिद्धांत के साथ जोड़ते हैं और प्रत्येक वर्ग के द्वारा अपना नियत कार्य करना न्याय है। और अगर प्रत्येक वर्ग अपना नियत कार्य करता है तो इसका मतलब है कि समाज में अव्यवस्था उत्पन्न नहीं होगी, समाज में अराजकता की स्थिति उत्पन्न नहीं होगी और इससे समाज का जो वातावरण है वो बना रहेगा और कहीं पर भी अन्याय की भावना पैदा नहीं होगी। इसी क्रम में प्लेटो के शिष्य अरस्तु ने न्याय के एक अलग सिद्धांत को प्रतिपादित किया। उसने न्याय को वितरणात्मक न्याय कहा। उसके अनुसार समाज में संसाधन जो भी है उन संसाधनों का उचित रूप में बंटवारा यानी कि वितरण होना चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति जो योग्य है बिना भेदभाव के आधार पर उसको समाज के साधनों का उपयोग करने का अवसर मिले। समाज के पास जो भी संसाधन है सबको समान रूप से वितरित किए जाए। ये अरस्तु की न्याय की अवधारणा जिसे वितरणात्मक न्याय कहा गया। अगर अपन मार्क्सवादी धारणा को समझे तो मार्क्सवाद तो केवल इतना कहता है कि समाज के आर्थिक संसाधनों का परिपूर्ण तरीके से, समान तरीके से वितरण होना चाहिए। वो ये कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति की जो प्राथमिक आवश्यकताएँ हैं, रोटी, कपड़ा, मकान, बिना भेदभाव के आधार पर सबको प्राप्त हो और कोई भी चीज़ उनमें भेदभाव ना करे। ये कार्ल मार्क्स का है और मार्क्स आर्थिक दृष्टिकोण से न्याय की, न्याय को परिभाषित करते हैं। और आधुनिक समय में न्याय के जो प्रमुख विचारक हुए हैं, सिद्धांतकार हुए हैं, वो है जॉन रॉल्स। जॉन रॉल्स भी अरस्तु की भांति न्याय के वितरणात्मक सिद्धांत की बात कर, करते हैं। वो कहते हैं कि समाज के संसाधनों का उचित बंटवारा होना चाहिए, जो योग्य है उसको अयोग्य से अधिक मिलना चाहिए और जायज़ भेदभाव हो सकता है, नाजायज़ भेदभाव नहीं होना चाहिए। ये जॉन रॉल्स का दृष्टिकोण है।
ये सारे के सारे विचार जो है वो दार्शनिकों के विचार हैं और आज की जो धारणा है हम जिसको मानते हैं वो है कोर्ट ब्रांड न्याय। इसका मतलब होता है कि हम हमारे साथ अगर कहीं पर भी किसी भी रूप में अन्याय होता है तो हम कोर्ट की शरण में लें, न्यायालय की शरण में जाएँ, न्यायालय के सामने अपनी बात को रखें और न्यायालय हमारे साथ न्याय करे। लेकिन एक सोचने वाली बात यह भी है कि न्यायालय कभी न्याय नहीं करता बल्कि निर्णय करता है। न्यायालय उपलब्ध सबूतों के आधार पर, उपलब्ध कानूनों के आधार पर पक्ष को समझता है और उसके अनुसार निर्णय करता है। इसे आज के हम न्यायालय के परिप्रेक्ष्य में, न्याय के परिप्रेक्ष्य में समझे तो <coughs> ये कोर्ट ब्रांड न्याय है। आज अपन इन्हीं सब न्याय की विभिन्न अवधारणाओं को समझने का प्रयास करेंगे। आपसे निवेदन, यदि अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चलिए शुरुआत करते हैं न्याय। न्याय अथवा जस्टिसिया का मूल भाव जोड़ना, लगाना, बंधन अथवा ग्रंथि है। इसका मतलब अगर हम न्याय, जिसे हम जस्टिस कहते हैं, और न्याय का जो शाब्दिक अर्थ है वो जस्टिसिया शब्द से आया है और जस्टिसिया का शाब्दिक अर्थ होता है जोड़ना, लगाना, बंधन अथवा ग्रंथि। देखिए बार्कर के अनुसार यह प्रधानतः मनुष्यों को मानवीय संबंधों की संगठित व्यवस्था से जोड़ने का कार्य है। मानवीय संबंधों की संगठित ऐसे मानवीय संबंधों की संगठित व्यवस्था के कई प्रकार के मूल्यों की आवश्यकता होती है, जिस ऐसे मूल्यों में स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व आदि प्रमुख है। हम दूसरे शब्दों में ये कह सकते हैं कि न्याय का जो अर्थ है कि समाज में जो ये चीज़ें व्याप्त है, जिनको हम स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व कहते हैं, इनके माध्यम से व्यक्तियों को आपस में जोड़ना, क्योंकि जैसे प्रत्येक व्यक्ति को ये सब चीज़ें प्राप्त हो, स्वतंत्रता है, समानता है, बंधुत्व की भावना है, ये सभी व्यक्तियों के बीच में पैदा हो, बनी रहे, इससे न्याय की स्थापना होगी। यानी कि सबसे पहली बात कि ये जो चीज़ें, इनमें भेदभाव नहीं होना चाहिए। अगर इनमें भेदभाव नहीं होगा तो स्वतः ही न्याय की स्थापना हो जाएगी। इसलिए बार्कर के हिसाब से कि अगर अपन मनुष्यों को इन आपसी संबंधों के माध्यम से, सामाजिक संबंधों के माध्यम से इन चीज़ों से जोड़ देते हैं तो वो न्याय है। न्याय के अर्थ को मुख्यतः दो भागों में बांटा जा सकता है, व्यापक अर्थ और संकीर्ण अर्थ। यानी कि हम हमारे बीच में जो <clears throat> दृष्टिकोण व्याप्त है न्याय के बारे में, वो दो दृष्टिकोण है। एक तो व्यापक रूप में जिसको हम समझने का प्रयास नहीं करते, और एक संकीर्ण अर्थ में जिसको हम ज़्यादा समझने का प्रयास करते हैं। यानी कि हमारे मन में जो धारणाएं हैं वो संकीर्ण अर्थ को लेकर है, न कि व्यापक अर्थ को। और विभिन्न विचारकों ने जो इसका अर्थ दिया है वो व्यापक परिप्रेक्ष्य में दिया है, न कि संकीर्ण परिप्रेक्ष्य में।
व्यापक अर्थ में न्याय को मानव तथा समाज के समस्त आचरण के संदर्भ में देखा जाता है। इसका मतलब कि मानव जो जिस समाज में रहता है वो क्या आचरण करता है, उसके समस्त प्रकार के आचरण, चाहे वो पारिवारिक हो, चाहे वो सामाजिक हो, चाहे वो धार्मिक हो, चाहे वो सांस्कृतिक हो, चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे वो आर्थिक हो, जिस प्रकार के भी उसका कार्य करने का या आचरण का तरीका है वो किस रूप में है, इस रूप में हम न्याय को समझने का प्रयास करते हैं। इस रूप में सदाचार या अच्छाई के रूप में जाना जाता है, यानी कि हम लोगों के प्रति क्या भावना रखते हैं, क्या दृष्टिकोण रखते हैं, हमारे भीतर किस प्रकार की भावनाएँ हैं, हम आचरण किस प्रकार का करते हैं, सदाचार यानी कि अच्छा आचरण या दुराचार यानी कि बुरा आचरण, उसके आधार पर हम न्याय को परिभाषित करते हैं। इसको नैतिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक इत्यादि दृष्टिकोणों से देखते हुए समाज में न्याय अन्याय, अच्छाई बुराई, धर्म अधर्म, सदाचार दुराचार आदि के नियमों, मूल्यों तथा आचरण के मापने का पैमाना माना जाता है। यानी कि हम अपने आचरण में कौन सा तरीका अपनाते हैं, जैसे न्याय अन्याय के बारे में सोचकर, अच्छाई बुराई के बारे में सोचकर, धर्म अधर्म के बारे में विचार करके, या सदाचार दुराचार आदि के बारे में विचार करके हम जिस रूप में आचरण करते हैं, हमारा आचरण कैसा है, सही है या गलत है। अगर सही है तो हम न्यायी हैं, हम न्याय कर रहे हैं अपने साथ भी, समाज के साथ भी। और अगर अपना आचरण बुरा करते हैं तो इसका मतलब हमारा आचरण न्याय के अनुकूल नहीं है, इससे समाज को बहुत बड़ा नुकसान होता है। इसलिए व्यापक अर्थ में कि हम अपने आचरण के संदर्भ में न्याय को देखते हैं कि हम किस प्रकार का आचरण करते हैं, हमारे अंदर कितनी अच्छाइयाँ हैं, कितनी बुराइयाँ हैं, हम समाज में क्या चीज़ देते हैं, क्या चीज़ स्थापित करते हैं, इसके संदर्भ में न्याय को समझाने का प्रयास किया गया है। और अगर अपन इसके संकीर्ण अर्थ की बात करें, संकीर्ण अर्थ में न्याय को कानून के साथ जोड़कर देखा जाता है। जैसे अभी मैंने आपको कहा कि इसका शाब्दिक अर्थ हम लेते जो है वो है कोर्ट ब्रांड न्याय, कि हमें कोर्ट के माध्यम से न्याय मिलना चाहिए, ये संकीर्ण अर्थ है। यहाँ न्याय एक प्रक्रिया के रूप में दिखाई देता है। न्याय को व्यक्ति के रूप में देखा जाता है, अर्थात व्यक्ति को उचित न्याय मिल रहा है या नहीं, यानी कि न्याय हमें मिल रहा है कि नहीं। हम हमारे साथ अपने सामाजिक परिवेश में जो भी आचरण करते हैं, जैसा भी आचरण करते हैं, और उसके माध्यम से हमें क्या प्राप्त होता है, हमें न्याय मिल रहा है या नहीं मिल रहा, हम एक अपने आप को एक कोर्ट रूपी आचरण के रूप में प्रस्तुत करते हैं, इसको कहा जाता है न्याय का संकीर्ण अर्थ। इसका मतलब है कि कानून बनाने के तरीके कैसे हैं, न्याय संगत कानून होना चाहिए, अदालती स्वतंत्रता यानी कोर्ट की स्वतंत्रता होनी चाहिए, तथा निष्पक्ष न्यायिक व्यवस्था, कानून तथा अदा, अदालतों के समस्त प्रत्येक नागरिक की समानता, इत्यादि के संदर्भ में न्याय को देखा जाता है। यह मुख्यतः न्याय का कानूनी दृष्टिकोण है और कोर्ट ब्रांड न्याय है। यानी कि कानून बनाने का तरीका क्या है, क्या सही है? न्याय संगत कानून यानी जो कानून सरकार के द्वारा <coughs> बनाया गया है, जिस कानून को सरकार ने लागू किया है, क्या वो कानून न्याय संगत है? आवश्यक नहीं है कि प्रत्येक कानून जो सरकार के द्वारा बनाया जाता है वो सही हो, उचित हो। वो अधिकतम व्यक्तियों के लिए तो ठीक हो सकता है, लेकिन बाकी अल्पसंख्यक के लिए गलत भी हो सकता है। जैसे अभी आपके सामने एक एग्जाम्पल आया होगा कि किसानों के लिए वर्तमान सरकार ने कानून बनाए, तीन अलग अलग कानून बनाए और उसके पश्चात किसानों ने बहुत बड़े पैमाने पर आंदोलन किया, धरना प्रदर्शन किया, काफ़ी लंबा आंदोलन चला और अंततः सरकार को वो तीनों कानून वापस लेने पड़े। इससे मतलब निकलता है कि कानून कैसा है, क्या न्याय संगत है। जब हमें कानून का विरोध करना पड़े, कानून के विरोध के लिए खड़ा होना पड़े, धरना प्रदर्शन करना पड़े, आंदोलन करना पड़े, इसका मतलब राज्य सरकार के द्वारा बनाए जाने वाले कानून भी न्याय संगत नहीं है। वो समाज के लोगों के बीच में भेदभाव पैदा करते हैं। इसलिए कानून क्या होना चाहिए, न्याय संगत होना चाहिए, अदालत को स्वतंत्र होना चाहिए, अदालत की स्वतंत्रता, तभी तो वो न्याय कर सकेंगे। अगर उनके ऊपर कोई बंधन रहेगा, कोई दबाव रहेगा, तो वो उचित न्याय भी नहीं कर पाएँगे। और इसके अलावा निष्पक्ष न्यायिक व्यवस्था होनी चाहिए, यानी कि न्यायिक व्यवस्था जिसके माध्यम से प्रत्येक व्यक्ति न्याय के सामने जा सके, किसी व्यक्ति को अन्याय सहना न्याय पाने से ज़्यादा अच्छा ना लगे, इस प्रकार की व्यवस्थाएँ होनी चाहिए। इसको हम मुख्य रूप से कोर्ट ब्रांड न्याय कहते हैं। न्याय की अवधारणा जॉन रोल्स का दृष्टिकोण। न्याय के संदर्भ में बात करें और जॉन रोल्स की बात ना हो ये मुमकिन नहीं। मैंने कहा आपको कि वर्तमान समय में न्याय के विचार के सबसे बड़े प्रतिपादक जो है वो जॉन रॉल्स है। और मैंने आपको ये भी बताया था कि अरस्तु की भांति इन्होंने जिस न्यायिक सिद्धांत का प्रतिपादन किया वो है वितरणात्मक न्याय। न्याय की अवधारणा के अध्ययन की दृष्टि से जॉन रॉल्स को आधुनिक युग का महान सिद्धांतवेत्ता एवं उनकी कृति ए थ्योरी ऑफ जस्टिस को महानतम कृति माना जाता है। अगर अपने जॉन रॉल्स की बात करें तो जॉन रॉल्स की जो कृति है, जो ग्रंथ है, जो पुस्तक है, उसका नाम है ए थ्योरी ऑफ जस्टिस। और इसी पुस्तक में जॉन रॉल्स ने अपनी न्याय की अवधारणा को प्रतिपादित किया है। जॉन रॉल्स आधुनिक युग के कानून के न्याय के सबसे बड़े सिद्धांतवेत्ता माने जाते हैं। रॉल्स ने न्याय की उपयोगितावादी अवधारणा को नकारते हुए नैतिक मूल्यों के परिप्रेक्ष्य में इसे परिस्थापित करने का प्रयास किया है। यानी कि जो न्याय की उपयोगितावादी धारणा है उसके हिसाब से अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख, यानी कि राज्य अगर समाज में रहने वाले अधिकतम व्यक्तियों को सुख प्रदान करता है या अच्छी व्यवस्थाएँ प्रदान करता है तो इसका मतलब वो न्याय की स्थापना कर रहा है। भले ही कम लोगों को सुख ना मिले लेकिन अधिकतम लोगों को सुख मिलना चाहिए। अगर अधिकतम यानी कि बहुसंख्यक यानी कि बहुमत को अगर सुख मिलता है तो वो न्याय है। लेकिन जॉन रॉल्स ने इस धारणा को अस्वीकार किया। उनका कि अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख न्याय नहीं है, बल्कि व्यक्ति के नैतिक मूल्य क्या है, नैतिकता के संदर्भ में कि हमें क्या करना चाहिए, अच्छा या बुरा, सही या गलत, इसके परिप्रेक्ष्य में न्याय की धारणा को प्रतिपादित करने की कोशिश की है। उनके अनुसार न्याय सामाजिक संस्थाओं का प्रथम गुण है, यानी कि जो भी सामाजिक संस्थाएँ हैं हमारी, उनमें समाज के माध्यम से न्याय की स्थापना होनी चाहिए। यानी कि न्याय समाज में अगर स्थापित रहेगा तभी तो व्यक्ति सही तरीके से अपना कार्य संचालन कर पाएँगे, तभी समाज में शांति की स्थापना हो पाएगी, तभी समाज में व्यक्ति प्रत्येक सुख का अनुभव कर पाएँगे, तभी व्यक्तियों में समानता की स्थापना हो पाएगी। इसलिए न्याय किसका गुण है? सामाजिक संस्थाओं का सबसे पहला गुण है। तथा सद्गुणों को, सद्गुणों का समुचित वितरण है। सामाजिक और आर्थिक विषमताओं को इस प्रकार नियोजित किया जाना चाहिए कि दुर्बल वर्गों को अधिकतम लाभ हो सके। जॉन रॉल्स कहता है कि सामाजिक और आर्थिक विषमताएँ, विषमताओं का मतलब है कि समाज में जो इस प्रकार की धारणाएँ हैं कि एक प्रकार, एक तरीके से कुछ योग्य व्यक्ति है या ऊँचे व्यक्ति हैं, एक तरीके, एक तरफ बहुत ही दुर्बल, कमज़ोर, गरीब व्यक्ति है, इन दोनों में इस प्रकार का सामंजस्य स्थापित किया जाना चाहिए। और जहाँ तक मिलने की बात है, जॉन रॉल्स कहता है कि दुर्बल वर्ग को अधिकतम लाभ होना चाहिए, क्योंकि जो सबल वर्ग है वो तो अपने आप ही अपने लिए सारी व्यवस्थाएँ कर लेता है। समस्या तो उस वर्ग की आती है जो दुर्बल माना जाता है, जो कमज़ोर माना जाता है, जो शोषित माना जाता है, उसको समुचित प्राप्त होना चाहिए। अगर ऐसा है और दुर्बल वर्ग को हम सबल वर्ग की अपेक्षा ज़्यादा प्रदान कर रहे हैं तो ये न्याय है। ये जॉन रॉल्स कहते हैं। वह उन विषमताओं का समर्थक है जिससे न्यायोचित ठहराया जा सके। वह उन परिस्थितियों को स्पष्ट करता है जिनके तहत विषमताओं को उचित माना जा सकता है। यानी कि समाज में विषमताएँ हो सकती है। कैसे? वो कहता है कि ये न्यायोचित होनी चाहिए। जैसे कि अगर अपन अभी वर्तमान परिप्रेक्ष्य में देखते हैं कि समाज में ऐसे बहुत से कमज़ोर तबके के व्यक्ति होते हैं, जैसे जैसे कि वृद्ध है, विधवाएँ हैं, विकलांग है और दलित वर्ग के लोग हैं, तो उनको राज्य के द्वारा विशेष परिस्थितियाँ, विशेष सुविधाएँ उपलब्ध करवाई जाती है। जैसे वृद्धावस्था पेंशन दी जाती है, वृद्ध विधवा पेंशन दी जाती है, विकलांग पेंशन दी जाती है, या कमज़ोर कमज़ोर वर्ग के लोगों को कम मूल्य पर अनाज दिया जाता है। तो ये जो ऐसे लोग जिनको ये सब सुविधाएँ आसानी से प्राप्त नहीं है, राज्य अगर उनको उपलब्ध करवाता है तो ये न्यायोचित है। अगर इस प्रकार की परिस्थिति है कि कोई परिवार में कमाने लायक नहीं है, अगर हम उसको सरकारी सहायता प्रदान करते हैं तो ये न्यायोचित है। अगर कोई वृद्ध है जिसके कोई ठिकाना नहीं है, जिसको कोई रखने वाला नहीं है, जिसकी कोई सेवा भाव करने वाला नहीं है, तो ऐसे व्यक्ति को वृद्धाश्रम में रख अगर सरकार उसके लिए करती है तो ये न्यायोचित है। ये जॉन रॉल्स इस रूप में इनको न्यायोचित ठहराने की चेष्टा करते हैं। क्योंकि प्राथमिक वस्तुएँ सीमित है अतः उनका बंटवारा समान नहीं हो सकता। अतः वितरण का सिद्धांत समानता के मानदंड पर आधारित किया जाना चाहिए ताकि योग्य को अयोग्य से अधिक मिल सके। जॉन रॉल्स कहते हैं कि जो हमारी प्राथमिक वस्तुएँ हैं, जो हमारे संसाधन हैं, उनका बंटवारा समान नहीं हो सकता। समान होने से जैसे कि मान लीजिए एक अमीर वर्ग है, एक गरीब वर्ग है, अगर हम सबको समान बांटेंगे तो अमीर तो अमीर ही रहेंगे, लेकिन गरीब और भी गरीब बनेंगे। इसलिए वो ये कहते हैं कि अयोग्य को योग्य से ज़्यादा, योग्य को अयोग्य से ज़्यादा मिलना चाहिए। यानी कि अगर अपन अमीर वर्ग को कम और गरीब वर्ग को ज़्यादा सुविधाएँ दें तो वो अपने पेट का पालन पोषण कर सकता है, अपने परिवार का पालन पोषण कर सकता है, समाज में अपनी आवश्यकताएँ, अपनी योग्यताएँ उनका प्रयोग कर सकता है। इसलिए जॉन रॉल्स कहते हैं कि हमारी जो भी प्राथमिक वस्तुएँ, हमारे जो भी संसाधन है, उनका बंटवारा सही अर्थों में होना चाहिए और योग्य को अयोग्य से अधिक मिलना चाहिए। न्याय के विभिन्न पहलू, न्याय के कानूनी, राजनीतिक, सामाजिक तथा आर्थिक पहलू हैं। इनके पक्षों को एक पृथक से समझना आवश्यक है। हम देखते हैं कि कानून जो भी है किस रूप में हमारे सामने आते हैं। इसका पहला पक्ष कानून पक्ष। न्याय तथा कानून का संबंध बहुत गहरा है, इन्हें आपस में जोड़ा जुड़ा हुआ है, क्योंकि हम ये जानते हैं कि अगर कानून का उल्लंघन होगा इसका मतलब है कि अन्याय की स्थापना होगी, तो इसलिए दोनों आपस में गहरे रूप में जुड़े हुए हैं। प्रत्येक राज्य की न्याय की धारणा उसके संविधान, कानूनों तथा नीतियों में प्रकट होती है। न्याय की धारणा ही कानूनों को प्रामाणिक सिद्ध करती है। वास्तव में प्रत्येक राज्य की जो न्याय की धारणा है वो उसके संविधान में और उसके कानूनों में दृष्टि दृष्टिगत होती है, नजर आती है। संविधान में क्या बातें लिखी गई है, समाज संविधान के नियम क्या है, कानून समय समय पर जो विधायिका द्वारा बनाए जाते हैं वो किस प्रकार के बनाए जा रहे हैं और उससे क्या फ़ायदा क्या नुकसान हो रहा है, इनका आपस में यानी कि कानून का और न्याय का आपस में गहरा संबंध है और कानून की जो धारणा है वो इन चीज़ों से प्रकट होती है। इसके मुख्यतः दो अर्थ है, कानून न्याय संगत होना चाहिए तथा कानून के अनुसार न्याय मिलना चाहिए। यानी कि न्याय का जो कानूनी पक्ष है, इसके फिर दो चीज़ें होती है कि पहली बात, जो भी समाज में कानून प्रचलित है वो न्याय संगत होना चाहिए। यानी कि जैसे मैंने आपको कहा कि जायज़ भेदभाव हो सकता है, नाजायज़ भेदभाव नहीं होना चाहिए, तो कानून न्याय संगत होना चाहिए। और दूसरा, कानून के अनुसार न्याय मिलना चाहिए, यानी कि जो भी कानून है उसके अनुसार न्याय होना चाहिए, यहाँ पर किसी प्रकार का भेदभाव न हो, कानून न्याय संगत होना चाहिए। इसका अर्थ है कि विधानमंडल द्वारा बनाए गए कानून न्याय संगत तथा तर्क संगत हो, सब लोगों के लिए समान कानून हो, नाजायज़ भेदभाव ना होकर जायज़ भेदभाव हो। कानून न्याय संगत होना चाहिए, यानी कि कानून सबके लिए समान होना चाहिए, कानून सबके लिए न्याय संगत होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि कानून के माध्यम से किसी वर्ग विशेष के प्रति अन्याय की भावना प्रकट हो, किसी वर्ग विशेष के प्रति ऐसा लगे कि <clears throat> उसको इस कानून से नुकसान उठाना पड़ रहा है। जैसे अभी मैंने आपको किसान आंदोलन का जिक्र किया, किसान आंदोलन इसलिए हुआ कि कानून का उनको फ़ायदा नहीं मिल रहा था। जो जो समर्थन मूल्य होता है, उस समर्थन मूल्य के आधार पर अगर किसान ये कहते कि हमें कम से कम इतना मिलना चाहिए, हमें इस बोने के पश्चात इसका इतना फ़ायदा नहीं हो पाता है, तो इसका मतलब है कि सरकार के द्वारा इस प्रकार की व्यवस्थाएँ होनी चाहिए कि किसान को किसी भी प्रकार का आर्थिक नुकसान ना हो। इसलिए <clears throat> जो भी कानून विधानमंडल के द्वारा, संसद के द्वारा बनाए जाते हैं, वो न्याय संगत होना चाहिए। अभी ये बात फिर आ रही है कि कानून में नाजायज़ भेदभाव ना हो, जायज़ भेदभाव हो सकता है। जैसे हम ये कहते हैं कि दलित वर्ग को आरक्षण दिया गया क्योंकि वो अति समय, अति प्राचीन समय से पिछड़े हुए थे, उनके पास संसाधन नहीं थे, उनका हमेशा से शोषण हुआ है। तो ऐसी स्थिति में अगर उनके लिए विशेष प्रावधान किए जाए तो ये न्याय संगत है, जायज़ भेदभाव है, नाजायज़ भेदभाव नहीं, इस प्रकार की चीज़ हो सकती है। और दूसरा, न्याय संगत कानून बनाने का अर्थ यह नहीं कि हर व्यक्ति के लिए समान कानून हो, बल्कि इसका अर्थ है समान व्यक्तियों के लिए समान कानून होना चाहिए, तर्कसंगत आधार पर असमान कानून हो सकता है। यानी कि सबके लिए अलग अलग कानून नहीं हो, समान व्यक्तियों के लिए समान कानून होना चाहिए, ताकि जो भी उस वर्ग के व्यक्ति है उन कानूनों का प्रयोग कर सके। समान व्यक्ति समान कानून। अगर कोई भेदभाव है, असमानता है, तो तर्कसंगत आधार पर हो सकती है। कानून के अनुसार न्याय मिलना चाहिए। कानून न्याय का दूसरा पहलू है कि प्रत्येक व्यक्ति को निष्पक्ष न्याय मिले और कानून का समान संरक्षण मिले। ये न्याय का दूसरा रूप है। प्रत्येक व्यक्ति को निष्पक्ष न्याय मिलना चाहिए। चाहे जैसे कि प्रत्येक व्यक्ति ये सोचता है कि मुझे न्याय मिले, भले ही राज्य नष्ट हो जाए, मुझे तो न्याय मिलना चाहिए।
और जो भी कानून है, प्रत्येक व्यक्ति को उसका समान संरक्षण भी मिलना चाहिए। इसका मतलब ये निकलता है कि कानून सबके ऊपर समान रूप से लागू होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि अलग व्यक्तियों के लिए अलग कानून, अमीरों के लिए अलग कानून हो, गरीबों के लिए अलग कानून हो, जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर अलग अलग कानून हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। कानून का सबको समान संरक्षण मिलना चाहिए। इसकी दो आवश्यकताएं हैं। पहली यह कि न्यायिक प्रक्रिया सरल तथा सस्ती हो, जिसे निर्धन व्यक्ति भी जहांगीर की घंटी बजा सके। इसका मतलब है कि न्यायिक प्रक्रिया सरल होनी चाहिए और सस्ती होनी चाहिए। जैसे कि अभी वर्तमान में भारत सरकार ने तीन नए वो अपने जो पुराने जो दंड संहिताएँ चल रही थी उनके स्थान पर भारतीय नई दंड संहिताएँ लागू की है और उसमें एक समयबद्ध तरीका निश्चित किया है। और हमारे गृह मंत्री का कहना है कि तीन साल में, तीन साल में प्रत्येक केस का निपटारा होगा। इसका मतलब है कि चाहे कुछ भी हो, किसी भी प्रकार का मामला हो, तीन साल में व्यक्ति को न्याय मिलेगा, न्याय में देरी नहीं होगी और तीन साल में हो जाएगी। यानी कि प्रक्रिया सारी है वो तीन साल में निपटा दी जाएगी। तो यहाँ पर है कि प्रक्रिया सरल और सस्ती होनी चाहिए। सस्ती का मतलब है कि गरीब आदमी भी न्याय की शरण में, कोर्ट की शरण में जा सके। और हम इसके लिए हमारी व्यवस्था ये भी है कि हमारा संविधान जो है नागरिकों को अगर वो सक्षम नहीं है तो निःशुल्क सहायता उपलब्ध करवाता है। या यानी कि वकील करने लायक अगर उसके पास क्षमता नहीं है तो सरकारी स्तर पर वकील भी किया जाता है। अगर उसके पास और भी संसाधन नहीं है तो वो सारी सारी सुविधाएँ सरकार के द्वारा प्रदान की जाती है। तो ये व्यवस्था इसीलिए कि समाज में न्याय की स्थापना हो सके। दूसरी बात, निर्धन व्यक्ति धन के अभाव में न्याय से वंचित न रहे और ये प्रक्रिया इतनी खर्चीली न हो कि न्याय से न न्याय पाने के लिए अधिक लाभप्रद माना जाने लगे। जैसे मैंने पहले कहा कि <clears throat> न्याय की प्रक्रिया इस प्रकार की होनी चाहिए कि कोई भी व्यक्ति कोर्ट के सामने जाने से डरे नहीं। उसको ये नहीं लगे कि अगर मैं, मैंने ये केस कर दिया तो कोर्ट में मैं उलझा रहूँगा, आता आना जाना, तारीख पर तारीख, पता नहीं आज मैंने केस किया है, मेरे आने वाली पुश्तें उस केस तक लड़ेगी, ऐसा नहीं होना चाहिए और सबको एक सही तरीके से न्याय मिलना चाहिए। दूसरी आवश्यकता निष्पक्ष न्याय पाने के, न्यायालय निष्पक्ष होने चाहिए। सत्ताधारी दल द्वारा नियंत्रित कार्रवाई को न्यायालयों के साथ हेरफेर करने का अधिकार नहीं दिया जाना चाहिए। यानी कि न्यायालय है वो निष्पक्ष होने चाहिए, सरकारी पक्ष हो चाहे एक आम पक्ष, किसी के साथ वो अपना गठबंधन ना बनाए, सरकार के द्वारा दबाव में या नियंत्रित रहकर न्यायालय कार्य ना करे। न्यायालय निष्पक्ष होना चाहिए। भारत में संविधान में ही निष्पक्ष न्यायालय, स्वतंत्र न्यायपालिका आदि की व्यवस्थाएँ की गई। इस प्रकार की उनकी जो नियुक्ति की चीज़ें हैं, जो वेतन भत्ते हैं, जो सेवा शर्तें हैं, उस प्रकार की बनाई गई है कि न्यायालय बिना किसी के दबाव में आकर कार्य कर सके। तो यहाँ पर दूसरी बात है कि निष्पक्ष न्याय होना चाहिए और प्रत्येक व्यक्ति को बिना किसी हेर फेर के न्याय मिलना चाहिए। न्यायाधीशों की नियुक्ति, योग्यताएँ, वेतन, काम की शर्तें ऐसी हो कि बिना भय के स्वतंत्र वातावरण में हर व्यक्ति निष्पक्ष न्याय दे सके। ये <coughs> अभी मैंने कहा था कि हमारे संविधान में ही इस प्रकार की व्यवस्थाएँ की गई है कि प्रत्येक व्यक्ति को सुरक्षित न्याय मिल सके। हमने यहाँ पर न्यायपालिका में जो व्यक्ति होते हैं, यानी कि न्यायाधीश वगैरह होते हैं, इनकी नियुक्ति, उनकी, उनके वेतन भत्ते, सुविधाएँ, उनकी योग्यताएँ इस प्रकार की निर्धारित की है कि किसी भी प्रकार का दबाव उनके ऊपर ना रहे। राजनीतिक न्याय, इसका साधारण अर्थ है कि हर व्यक्ति को बिना किसी भेदभाव के राज्य की शक्ति में हिस्सा मिलना। प्रजातांत्रिक उदारवादी विचारधारा के अनुसार इसका अर्थ हर व्यक्ति को बिना भेदभाव के वोट देने का तथा सरकारी ओहदे पहुँचने का अधिकार होना चाहिए। जैसे कि अपन ने इससे पहले अधिकार, स्वतंत्रता, समानता आदि बातें कर चुके हैं, ये उसी की एक कड़ी है। तो यहाँ पर राजनीतिक न्याय का मतलब है कि बिना किसी भेदभाव के आधार पर प्रत्येक नागरिक को राजनीतिक अधिकार, राजनीतिक स्वतंत्रताएं मिलनी चाहिए। इससे चार बातें आती है कि वोट देने का अधिकार, चुनाव लड़ने का अधिकार, सरकारी पद प्राप्त करने का अधिकार और सरकार की आलोचना करने का अधिकार। ये चीज़ें बिना भेदभाव के आधार पर सभी नागरिकों को प्राप्त हो, इसे राजनीतिक न्याय कहेंगे। यानी कि ये चीज़ें, ये जो चार अधिकार है, ये बिना भेदभाव के आधार पर यदि राज्य समाज के लोगों को उपलब्ध करवाता है तो ये राजनीतिक न्याय कहलाए। राजनीतिक न्याय का अर्थ जनता को राजसत्ता में साझेदारी है, सरकार के हर निर्णय में जनमत का योगदान होना चाहिए। इसका साथ सीधा सा अर्थ है कि जनता राज्य में अपनी साझेदारी कर सके, जनता राज्य या सरकार में अपनी भूमिका निभा सके, जनमत साथ हो, जनमत का निर्णय मान्य हो, ये राजनीतिक न्याय कहलाता है। अगला है सामाजिक न्याय। इसका अर्थ है एक ऐसी सामाजिक व्यवस्था होना जिसमें बिना किसी भेदभाव के हर व्यक्ति का समाज में समान अवसर एवं सुख सुविधा उपलब्ध हो। धर्म, जाति, लिंग, रंग, जन्म स्थान, अमीरी, गरीबी, वंश इत्यादि के आधार पर किसी भी किसी को समाज में नीचा न देखना पड़े और न इन आधार पर समाज में व्यक्तित्व के विकास में रुकावट आए। सामाजिक न्याय का मतलब है कि समाज में किसी भी प्रकार का भेदभाव न होना, व्यक्ति व्यक्ति में, न धर्म के आधार पर, न जाति के आधार पर, न लिंग के आधार पर, न रंग के आधार पर, न जन्म स्थान के आधार पर, अमीरी गरीबी वंश आदि किसी भी आधार पर समाज के लोगों में भेदभाव न होना, किसी को नीचा न देखना पड़े, इस प्रकार का व्यक्ति, इस प्रकार का व्यक्तित्व का विकास होना चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति सामाजिक आधार पर अपने व्यक्तित्व का विकास कर सके, इसे सामाजिक न्याय कहेंगे।
आर्थिक न्याय ये सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। आर्थिक न्याय को दो अर्थों में देखा जाता है। उदारवादी इसे निर्धन वर्ग की दैनिक आवश्यकताओं को उपलब्ध करवाने के संदर्भ में देखते हैं, जैसे भोजन आदि की समस्या। यानी कि उदारवादी क्या कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति की तीन आवश्यकताएं हैं जिनको प्राथमिक आवश्यकताएं कहा गया है, रोटी, कपड़ा और मकान। प्रत्येक व्यक्ति की ये तीनों आवश्यकताएं प्राप्त पूर्ति हो, इन आवश्यकताओं को प्रत्येक व्यक्ति प्राप्त कर सके, कोई व्यक्ति भूखा ना रहे, कोई व्यक्ति नंगा ना रहे, कोई व्यक्ति बिना आवास के ना रहे। अगर राज्य ये व्यवस्थाएं उपलब्ध करवाता है, समाज ये व्यवस्थाएं उपलब्ध करवाता है, तो इसको आर्थिक न्याय कहते हैं। जबकि मार्क्सवादी गरीब अमीर के आधार पर समाज के वर्ग विभाजन को नष्ट किए बिना आर्थिक न्याय की कल्पना नहीं करते। मार्क्सवादी कहते हैं कि समाज में जो दो वर्ग हैं, अमीर और गरीब, इनको नष्ट किए बिना आर्थिक न्याय की स्थापना नहीं हो सकती। वो ये कहते हैं कि समाज में किसी भी वर्ग का नहीं होना, समाज में कोई वर्ग नहीं होना चाहिए, सिर्फ एक वर्ग होगा, कामगारों का वर्ग, यानी प्रत्येक व्यक्ति काम करेगा। कार्ल मार्क्स कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति अपनी योग्यता से कार्य करेगा और आवश्यकता के अनुसार प्राप्त करेगा, यानी कि यहाँ पर अमीर और गरीब जैसी कोई धारणा नहीं होगी, कोई वर्ग नहीं होगा। जब तक ये नहीं हो जाता, यानी कि वर्ग समाप्त नहीं हो जाते, तब तक आर्थिक न्याय की स्थापना नहीं हो सकती। ये कार्ल मार्क्स का दृष्टिकोण है, मार्क्सवादियों का दृष्टिकोण है। तो ये है न्याय की अवधारणा। जॉन रॉल्स ने जो मुख्य रूप से न्याय की अवधारणा का प्रतिपादन किया है वो वितरणात्मक न्याय के आधार पर किया है, और बाकी अन्य जो धारणाएं प्रचलित है समाज में, राजनीतिक न्याय के जो विभिन्न पहलू है, कानूनी पहलू, राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, ये अपने अपने पक्ष को स्पष्ट करते हैं। तो ये है न्याय की अवधारणा। आशा है आपको वीडियो पसंद आया होगा। कहीं पर भी कोई कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर लिखें। और पुनः निवेदन, यदि अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।